गुड मॉर्निंग बच्चों। आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कक्षा 10 वर्कशीट नंबर 33 और विषय है इसका रचनात्मक लेखन। प्रिय विद्यार्थियों, रचनात्मक लेखन उसे कहते हैं जिसमें हम किसी भी विषय पर अपने विचार प्रकट करते हैं। हम उस विषय के बारे में कितना जानते हैं और जाने हुए उस विषय वस्तु को हम कितने ठीक तरह से लिख पाते हैं, उसमें किस तरह के शब्दों का प्रयोग करते हैं, किस तरह से भावों का प्रयोग करते हैं और उसमें लिखने का लहजा क्या होता है, कितने शब्दों में लिखा जाएगा, आपने उसमें लिखते समय शब्दों की शुद्धता का कितना ध्यान रखा है, ये सब कुछ रचनात्मक लेखन में आता है। आज हम चर्चा करेंगे, एक विषय आपके सामने दिया हुआ है जिसके कुछ महत्वपूर्ण बिंदु यानी कि जिनसे आप पहचान सकते हैं कि आपको किस विषय पर रचनात्मक लेखन करना है, वो आपको देखने हैं। इसमें आप इनको पढ़िए और सोचिए कि किस विषय के बारे में कहा जा रहा है। इस सप्ताह की शुरुआत एक महत्वपूर्ण दिवस के साथ हुई है। आपको उस दिवस का नाम पहचान कर लिखना है। आप इसे अपने रचनात्मक अंदाज में लिखने का प्रयास करें, जैसे रंग बिरंगे, खूबसूरत और आकर्षक तरीके से आदि। अब इस दिवस पर एक अनुच्छेद लिखें। इस दिवस को पहचानने के लिए कुछ संकेत इस कार्यपत्रक में इस कार्यपत्रक में छिपे हुए हैं और उसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें भी बताई गई हैं जिन्हें आप अपने अनुच्छेद में शामिल कर सकते हैं। तो चलिए लिखना शुरू करते हैं। अब इसमें कुछ शब्द दिए गए हैं पहचान के लिए, जैसे निबंध लेखन, वाद विवाद, काव्य गोष्ठी, श्रुत लेखन प्रतियोगिता, कवि सम्मेलन, राजभाषा सप्ताह आदि, पुरस्कार समारोह, राजभाषा गौरव पुरस्कार और राजभाषा कीर्ति पुरस्कार। सन उन्नीस सौ उनचास में इस दिन पर यह निर्णय लिया गया जो भारतीय संविधान के भाग सत्रह के अध्याय की अनुच्छेद 343 एक में वर्णित है।
तो अब ये शब्द हमारे लिए पहचान के लिए हैं, तो आप ज़रा दिमाग लगाइए कि अभी अभी कुछ दिन पहले ही एक ऐसा दिन गुजरा था जिसमें इन सारे शब्दों का प्रयोग हो रहा था। तो अंदाज़ा लगाइए, आप बिल्कुल ठीक सोच रहे हैं, चौदह सितंबर को हिंदी दिवस मनाया गया था। उस हिंदी दिवस के उपलक्ष्य में देश भर में कार्यक्रम आयोजित होते हैं, लेकिन इस बार इस लॉकडाउन के कारण बहुत सारी गतिविधियाँ नहीं हो पाई, क्योंकि विद्यालय खुले नहीं हैं, सरकारी कार्यालय खुले नहीं हैं। तो जो गतिविधियाँ आयोजित की जाती थीं, काव्य गोष्ठियाँ आयोजित की जाती थीं, वे अब की बार संपन्न नहीं हो पाई। पुरस्कार वितरण समारोह भी अब की बार आयोजित नहीं हो पाया। तो आइए अनुच्छेद लेखन करते हैं कि इसमें किस प्रकार से आप शब्दों का संयोजन करेंगे।
हिंदी दिवस, इस अनुच्छेद का नाम है हिंदी दिवस।
आइए देखते हैं।
हम समझ गए, इसमें हिंदी दिवस के बारे में कहा गया है। चौदह सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है। पूरे देश भर में हिंदी प्रेमी इस दिवस को खास बनाने के लिए तरह तरह की गतिविधियाँ आयोजित करते हैं। हिंदी हैं हम, वतन है हिंदोस्तां हमारा। ये पंक्ति हम सब के लिए विशेष महत्व रखती है, क्योंकि हिंदी अपने देश भारत की पहचान है। यह देश की सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली भाषा है, इसलिए हिंदी को राजभाषा का दर्जा प्राप्त है। भारत की संविधान सभा ने
देवनागरी लिपि में लिखी गई हिंदी भाषा को भारतीय गणराज्य की राजभाषा घोषित किया था। इसे 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को राजभाषा घोषित किया गया। उन्नीस सौ उनचास को संविधान के भाग 17 के अनुच्छेद 343 एक में हिंदी को राजभाषा घोषित किया गया है। आज हिंदी के संरक्षण और संवर्धन की जिम्मेदारी भारतीय सरकार, भारत देश की जनता पर है। हिंदी भाषा के संरक्षण और संवर्धन के उद्देश्य से ही प्रतिवर्ष इस दिवस को मनाया जाता है, जिससे कि सभी का ध्यान एक तरफ हिंदी भाषा में हो रहे विकास और ह्रास की तरफ जाए।
सभी सरकारी महकमों और सरकारी संस्थानों, विद्यालयों में अनेक प्रकार की गतिविधियाँ आयोजित की जाती हैं, जैसे निबंध प्रतियोगिता, कविता प्रतियोगिता, भाषण प्रतियोगिता, कहानी प्रतियोगिता आदि। विभिन्न देश के विभिन्न सरकारी संस्थानों द्वारा काव्य गोष्ठी आयोजित की जाती हैं। सरकार के द्वारा भी काव्य गोष्ठियाँ आयोजित की जाती हैं। जैसे राजभाषा गौरव पुरस्कार किसी व्यक्ति को दिया जाता है, राजभाषा कीर्ति पुरस्कार किसी संस्था को दिया जाता है। अन्य साहित्य साहित्यिक पुरस्कार भी वितरित किए जाते हैं। राष्ट्रभाषा प्रचार संबंधी वर्धा पूरे देश में हिंदी भाषा के संवर्धन के लिए नए युवाओं में हिंदी के प्रति प्रेरणा जागृत करने के लिए समय समय पर प्रतियोगिताएं आयोजित करती है। सरकार द्वारा विभिन्न स्वास्थ्य संस्थानों द्वारा, हिंदी भाषा विभाग द्वारा विभिन्न प्रकार के पुरस्कार दिए जाते हैं। यह पुरस्कार व्यक्तिगत एवं संस्थागत रूप से प्रदान किए जाते हैं। इस तरह से आप अनुच्छेद लिख सकते हैं। मैंने ये शब्द अनुच्छेद में लिखे हैं। आप इनके अलावा अपनी तरफ से भी अपने भाव और विचार इसमें जोड़ सकते हैं। अगली वर्कशीट का वीडियो, जब आपकी वर्कशीट आएगी तब आपको अपना अगला वर्कशीट का वीडियो मिल जाएगा। धन्यवाद।